एक जो और मैं इसलिए आपको कॉम्प्लीमेंट करना चाहूँगा कि जो सबसे एम्बिशियस प्लान इस बजट में रोल आउट हुआ है Ayushman Bharat, और ये अपने तरह का सबसे बड़ा health care programme है जो कि इसके तहत लॉन्च हो रहा है, भले ही वो इंश्योरेंस के माध्यम से हो, लेकिन क्या इसे हम सोशल सिक्योरिटी की तरफ एक पहला कदम माने?
देखिए, मैं मानता हूं कि धीरे धीरे डिसजॉइंटेड तरीके से Food, cooking gas, housing, electricity, free education in government schools, ये ये कई तरीके थे एक वेलफेयर स्टेट के जो डिसजॉइंटेड तरीके से हैं।
हम्म।
लेकिन एक बड़ा कदम हेल्थ केयर का, जो इसका बिल्कुल डेप्रिवेशन था, तो था ही नहीं लोगों के पास।
हम्म। हम्म।
और ये वो वर्ग है 10 करोड़ परिवार, यानी 40% बॉटम India का है, कि कोई बीमार हो जाए तो सरकारी अस्पताल में चले जाओ, इलाज हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो फिर भगवान भरोसे हैं आप।
भगवान भरोसे। हम्म।
आज उसको एक आपने अधिकार दिया है।
इसका फुल रोल आउट कब तक हो सकता है? The full पोटेंशियल?
मुझे लगता नहीं, देखिए, इसको तो अगले साल अगले फाइनेंशियल ईयर में हम रोल आउट करेंगे और इसमें जितने भी साधन चाहिए हैं वो साधन हम लोग प्रोवाइड करेंगे।
हम्म। सर, एक कम्युनिटी बड़ी नाराज है आपसे, जो कि अक्सर बिजनेस चैनल देखती है, वो कैपिटल मार्केट्स, स्टॉक मार्केट। उनकी शिकायत यह है कि एलटीसीजी आ गया, ठीक है, दस परसेंट है, रीजनेबल है, क्योंकि डिस्काउंट वहां पर मिला है उन्हें, लेकिन एसटीटी हटा नहीं। जब एलटीसीजी हटाया था तो ये वादा था कि एसटीटी इसलिए हम ला रहे हैं।
देखिए देखिए शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जब था
हम्म।
तो उसके साथ साथ भी एसटीटी था, तो दोनों साथ थे।
हम्म। हम्म।
ट्रांजैक्शन टैक्स अलग प्रकार से होता है, लेकिन एक बार हम लोगों ने इसको लागू किया है, इसको लागू करके देखिए एक कंसेशनल रेट दिया है और छोटे जो निवेशक हैं उनको हमने एग्जेम्प्ट कर दिया जो एक लाख तक कमाते हैं, केवल उससे ज्यादा कमाने वाले इसके अंदर आएंगे। और मैं मानता हूं कि इसमें कमाने वाले वो हैं जो समाज का बहुत क्रीमी लेयर है पैसे वाला, और इसलिए उनको टैक्स देने में कोई हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए।
क्रीमी लेयर है।
और न्याय की दृष्टि से भी ये न्याय संगत है कि जो बहुत संपन्न हैं वो टैक्स एग्जेम्पशन मांगे, ये अपने आप में उचित नहीं है।
हम्म। लेकिन उसमें इंडेक्सेशन की गुंजाइश है, आगे चल के बेनिफिट दिया जा सकता है?
देखिए, तरह तरह के सुझाव आते रहते हैं। अभी तो योजना लागू हुई है, एक बार लागू होने दीजिए तो उसके बाद देखेंगे आगे कैसे प्रोग्रेस होती है।